हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल एक कदम सबके साथ में। फ्रेंड, आज की क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं महत्वपूर्ण सौ क्वेश्चन, जिससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। साथ ही अगर आप हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जहां पे आपको बहुत सारी ई बुक और हमारे सेल्फ स्टडी के नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। और आप अगर आप कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हैं तो कंप्लीट कोर्स जो NET JRF के लिए है, अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको वहाँ व्हाट्सएप पे ग्रुप जो है हमारा Whatsapp paid group, उसमें ज्वाइन कर दिया जाएगा, ऐड कर दिया जाएगा और आप अपनी तैयारी बेस्ट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इकतीस प्रैक्टिस सेट और one liner question, self study के नोट्स और नोट्स जो हैं आपके सभी जो आपकी यूनिट लगी हुई हैं उनके, तो कंप्लीट कोर्स में आपको बहुत सारा मटेरियल मिलेगा जिससे आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं। देखिए, एक दावा कह सकते हैं कि दावा किया जाता है तो, लेकिन मैं जो जिस तरीके से आपको स्टडी करा रही हूँ, जो आपको मटेरियल उपलब्ध करा रही हूँ, जो लोग जुड़े हैं उन्हें मालूम है कि अब तक की यूट्यूब चैनल पर कोई भी क्लास आ रही हो, किसी की भी ऑनलाइन बैच चल रहे हों, लेकिन हमसे ज़्यादा मटेरियल आपको कोई भी उपलब्ध नहीं कराएगा। ओके, तो मैं ये नहीं कह सकती क्योंकि मैं खुद स्टडी करने वाली हूँ और जिस मेहनत से मैंने स्टडी की है, जैसे मैंने सेल्फ स्टडी के नोट्स तैयार किए हैं, वो सारे आपको अवेलेबल होंगे वहीं पे। ओके, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही अपना नाम और एड्रेस बताना ना भूलें अगर आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं। ओके, और NET JRF एंट्री करके आप ज़रूर लिखें, ठीक है। NET JRF एंट्री करके आप अपना नेम और एड्रेस हमें सेंड करें अगर आप कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हैं। आपको पूरी डिटेल वहीं पे बता दी जाएगी। फीस यहाँ पे मैं बता दूं लगभग आपकी फ़ीस कितनी है, तो मैं कई बार बता चुकी हूँ और एक अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपको दो बुक नहीं मिलेंगी उतने में, ठीक है, दो बुक नहीं मिलेंगी उतने में जितने में आपको कंप्लीट कोर्स दिया जाएगा। ठीक है, इकतीस प्रैक्टिस सेट हैं जिसमें आपको सौ सौ एम सी क्यूज मिलेंगे एवरी प्रैक्टिस सेट में। इकतीस प्रैक्टिस सेट हैं, प्लस में आपको और क्वेश्चन मिलेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन भी मिलेंगे। ओके, तो ये सारी डिटेल हमारे कंप्लीट कोर्स की है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी तैयारी और बेस्ट कर सकते हैं। first paper की भी गाइडेंस आपको दी जाएगी। ओके, तो चलते ही अब स्टार्ट करेंगे आज का अपना क्लास। आप लोगों को बताना है कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन ट्राई किए हैं। ओके, तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई है? तो हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना हुई है उन्नीस सौ दस में। ओके, हम टाइम नहीं लेंगे, हमें पंद्रह मिनट में ये पूरा कंप्लीट क्लास लेना है। ओके, तो आप लोग भी अपना जो है स्पीड को बढ़ाइएगा, पढ़ने की स्पीड बढ़ाइए और आंसर देने की स्पीड भी बढ़ाइएगा। कामायनी में किस दर्शन की अभिव्यक्ति हुई है? तो शैव दर्शन की। ओके, शैव दर्शन की अभिव्यक्ति हुई है कामायनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, शिव शंभू का चिट्ठा का प्रकाशन वर्ष है तो उन्नीस सौ पाँच। ओके, 1905 जो है शिव शंभू का चिट्ठा 1905 में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव सिंह सरोज का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो शिव सिंह सरोज जो है कब प्रकाशित हुआ था? ये अठारह सौ तिरासी में। ओके, अठारह सौ तिरासी में शिव सिंह सरोज जो है प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट है, वेशवाणी का संबंध किस किस बोली से है? तो ये है अवधि से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीति की अविरल परंपरा किससे मानी जाती है? तो किससे मानी जाती है? चिंतामणि से। ओके, चिंतामणि से मानी जाती है रीति की अविरल जो है परंपरा चली है। अध्यापिकी आलोचना का सूत्रपात किस रचनाकार ने किया है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर, श्याम सुंदर। ठीक है, श्याम सुंदर दास जो है इनसे चली है। क्वेश्चन है, पहल पत्रिका के संपादक कौन थे? तो पहल पत्रिका ज्ञान रंजन के द्वारा निकाली गई थी। ओके, जो ज्ञान रंजन थे इनके द्वारा पहल पत्रिका निकाली गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलनात्मक आलोचना का सूत्रपात किसने किया है? तो तुलनात्मक जो है ये पद्म सिंह जो थे इन्होंने आलोचना दी थी। नेक्स्ट है, जीप पर सवार एलियाँ, तो ये किसने दी है? ये दी है शरद जोशी जी ने, जीप पर सवार एलियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारी शरीर देव मंदिर की भांति पवित्र है किस उपन्यास का संवाद है? तो बाणभट्ट की आत्मकथा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेखर में मेरापन कुछ अधिक है, तो ये किसने कहा है? ये डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा अच्छी कहानी कहानीकार और पाठक के अनुभव की साझेदारी का कथन है, तो ये किसने कहा है? ये कहा है राजेंद्र यादव ने। ओके, राजेंद्र यादव जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुकुरमुत्ता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो कुकुरमुत्ता जो है, कुकुरमुत्ता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो कुकुरमुत्ता जो है नए पत्ते में। ओके, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया है कि ये पहले जो है इस, ये काव्य संग्रह जैसे किसी रचनाकार ने अपनी कहानियाँ कविताएं लिखी हैं, ठीक है, तो उसने एक कविता लिखी वो किसी में संकलित हो गई, उसके बाद में उसने अन्य रचनाएं लिखी और फिर उसको जो कविता थी उसी को अपना काव्य संग्रह बना दिया, उसमें और रचनाओं को लेकर ऐड कर दिया और एक काव्य संग्रह बना दिया। ठीक है, तो इस तरीके से नए पत्ते में कुकुरमुत्ता स्वयं में एक काव्य संग्रह है। ठीक है, लेकिन कुकुरमुत्ता जब लिखी गई होगी तो ये नए पत्ते में संकलित हुई होगी। ओके, पल्लव में भूमिका कितने पृष्ठों में लिखी गई है? तो ये चालीस पृष्ठों में लिखी गई है, चालीस पृष्ठ में ये भूमिका लिखी गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीत का विराट वायुमंगल यह सत्य सतत चिरन सुंदर में यह शब्द प्रयुक्त है, यह शब्द जो है संसार के लिए है। ओके, संसार जो है इसके लिए प्रयुक्त किया गया है यह शब्द। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े बड़े साहित्यिकों की भाषा कभी कविता की भाषा नहीं हो सकती, ये किसने कहा है? तो ये निराला जी ने कहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छायावाद का मैनिफेस्टो किस रचना को कहा गया है? तो ये कहा गया है पल्लव को। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं, इससे कुछ अलग आ, मतलब ऐसे ही शब्दों को प्रयोग करके आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, है ना। राम की शक्ति पूजा का आधार ग्रंथ है कृतिवास रामायण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नेह स्वप्न मग्न अवल कोमल तन तरुणी जूही की कली में अलंकार है, तो ये मानवीकरण अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छंदतावाद को अभिजात्यवाद का विरोधी किसने माना है? तो ये कौन है? तो ये इश्लेगर हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण या मधुमय देश हमारा संवाद किस पात्र का है? तो ये कार्नेलिया ने गीत गाया है। नेक्स्ट है, जागो फिर एक बार पंक्ति दी है, किसने दी है? तो ये निराला जी ने दी है, जागो फिर एक बार। पेसोला की प्रतिध्वनि कविता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो ये लहर में संकलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छायावाद की समय सीमा क्या है? तो ये है अठारह सौ से उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ छत्तीस तक की है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपशिखा का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो दीपशिखा उन्नीस सौ बयालीस में प्रकाशित हुई है। प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा गया है? तो प्रकृति का सुकुमार कवि जो कहा गया है पंत जी को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरविंद दर्शन से प्रभावित रचनाकार कौन है? तो अरविंद दर्शन से प्रभावित जो है पंत हैं और जो विवेकानंद से प्रभावित हैं निराला। ठीक है, ये आपको याद रखना है। रवि शशि तेरे अवतल बोल पंक्ति किसकी है? तो ये किसकी है? ये है आपके पंत जी की। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, सूफी मत में ईश्वर की भावना स्त्री रूप में की गई है, कथन किसका है? तो ये कहा गया है राम कुमार के द्वारा। ओके, पोएटिक्स के रचनाकार कौन है? तो पोएटिक्स किसने दी है? ये दी है अरस्तु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय काव्यशास्त्र में साधारणीकरण सिद्धांत किसने दिया है? तो ये दिया है आपके भारतीय काव्यशास्त्र में भट्टनायक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से संचारी भाव है, तो सभी हैं संचारी भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काव्य में लोक मंगल की साधना किस लेखक ने दी है? तो ये रामचंद्र शुक्ल जी ने दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष उन्नति कैसे हो सकती है, एक जो है किसने लिखा है? तो ये निबंध भारतेंदु जी ने लिखा है। रूप मंजरी के रचनाकार कौन है? तो रूप मंजरी जो है नंदास जी के द्वारा लिखी गई है। जायसी ने अपने किस गुरु का उल्लेख पद्मावत में किया है? पूछा गया है पद्मावत में किया है, तो सैयद अशरफ का किया है। ओके, रामचरितमानस की भाषा है तो क्या है? अवधी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टयाम के रचनाकार कौन है? तो अष्टयाम लिखी है नाभादास जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम तारक मंत्र के रचनाकार कौन है? तो रामानंद जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदान पात्र होरी किस गांव से संबंध रखता है? तो ये बैलारी से, बैलारी और सेमरी है तो बैलारी से संबंध रखते हैं होरी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबके सब एक से है, ये किससे है? तो ये जो संवाद लिया गया है आधे अधूरे से, जो सावित्री कहती है। नदी के द्वीप का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो नदी के द्वीप उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ है। नेक्स्ट है, अहम का विसर्जन किस रचना में किया गया है? तो अहम का विसर्जन जो है असाध्य वीणा में किया गया है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। अभिप्राय मैं नहीं जानता तुम्हें जानता हूँ और जानता हूँ किस रचना का संवाद है? तो ये किसका है? ये है शेखर एक जीवनी का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधे अधूरे का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो उन्नीस सौ उनहत्तर है। आधे अधूरे का प्रकाशन हंस पत्रिका का संपादन सबसे पहले किसने किया था? तो ये किया था प्रेमचंद जी ने और उसके बाद में राजेंद्र यादव जी ने किया है। चंद्रगुप्त नाटक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो उन्नीस सौ इकतीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? तो ये है रंगभूमि का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमचंद पूंजीवादी यथार्थवाद के रचनाकार हैं, ये कथन किसका है? तो ये कथन दिया है शुक्ल जी ने।
सॉरी, ये दिया है शिवदान सिंह चौहान जी ने, ठीक है। बी सेकंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादल राग कविता किस काव्य में संकलित है? तो बादल राग जो है आपके अनामिका में संकलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर का जन्म कब हुआ है? तो कबीर का जन्म तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ है। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त नाटक कितने अंकों में लिखा गया है? तो ये लिखा गया है चार अंकों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काका उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो काका उपन्यास लिखा है रांगेय राघव जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुट्टी चातन उपनाम से निबंध लिखते थे तो अज्ञेय लिखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य ज्ञान राशि का संचित कोश है, तो ये किसने कहा? ये कहा है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। नेक्स्ट है, परीक्षा गुरु का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा अठारह सौ बयासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ कि रचनाकार कौन है? तो ये एक आत्मकथा है जो राजेंद्र यादव के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन दलित आत्मकथा नहीं है? तो देखिए, जूठन भी है, तिरस्कृत भी है, नागफनी भी है, लेकिन हास्य नहीं है। ओके, हास्य किसके द्वारा लिखी गई है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। फिफ्टी नाइन का क्वेश्चन। ओके, लक्ष्मीपुरा का प्रकाशन वर्ष क्या है? लक्ष्मीपुरा जो रूपाव में प्रकाशित हुए थे, ठीक है, रिपोर्ताज है और ये प्रकाशित हुई उन्नीस सौ अड़तीस। रूपाव जो है पंत जी के द्वारा प्रकाशित की गई थी। ओके, शमशेर कवियों का कवि है, ये किसने कहा? ये अज्ञेय जी ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चांद का मुंह टेढ़ा का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो उन्नीस सौ चौंसठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं उर्दू और हिंदी का दोआब हूँ, तो दोआब किसने शब्द दिया है? ये दिया है शमशेर बहादुर जी ने। चुका भी नहीं हूँ मैं के रचनाकार कौन है? तो शमशेर बहादुर जी ने ही ये पंक्ति दी है, चुका भी नहीं हूँ, उन्होंने रचना लिखी है इस नाम से। विपात्र उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो विपात्र जो है उपन्यास मुक्तिबोध ने लिखा और एकमात्र उपन्यास है इनका। नेक्स्ट है, मैं नया कवि हूँ पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो ये कहा है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी ने, मैं नया कवि हूँ। ताजी कविता के प्रवर्तक कौन है? तो लक्ष्मीकांत वर्मा जी हैं ताजी कविता के प्रवर्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बावरा अहेरी का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो अज्ञेय जी की है बावरा अहेरी, जिसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ चौवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंतामणि भाग तीन का संपादन किस रचनाकार ने किया है? तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, नामवर सिंह जी ने, भाग तीन। ओके, नेक्स्ट है, निबंध उसी को कहना चाहिए जिसमें व्यक्ति अर्थात व्यक्तिगत विशेषता हो, कथन किसका है? तो ये है आपका रामचंद्र शुक्ल जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अखरावट के रचनाकार कौन है? तो जायसी जी हैं, आप सभी को मालूम होगा। अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी? तो न्यू जो है उनके लिए थोड़ा टफ हो जाता है, तो पंद्रह सौ पैंसठ है। और जो लोग पहले से तैयारी करते हैं वो लोग तो होते ही हैं, साथ ही क्लासेस में नए लोग भी जुड़ते रहते हैं जिनको कुछ भी नहीं मालूम होता है, तो उन लोगों के लिए बताना ज़रूरी हो जाता है, है ना फ्रेंड। यल ला जो है किस प्रकार का व्यंजन है? <clears throat> तो यारा लावा जो है ये किस प्रकार के हैं? अंत्यस्थ व्यंजन है। ओके, संदेश रासक का समय क्या है? संदेश रासक जो अब्दुल रहमान के द्वारा लिखा गया है, तेरहवीं सदी का जो है ग्रंथ है। नेक्स्ट है, वैष्णव संप्रदाय से कौन संबंध नहीं रखता? तो हमने आपको कई बार बताया है, वैष्णव और शैव धर्म होते हैं। तो ये सभी रचनाकार जो हैं ये वैष्णव धर्म से जो है संबंध रखते हैं। शंकराचार्य जो हैं शैव से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट है, धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध पंक्ति के रचनाकार निराला जी हैं। नेक्स्ट है, महावीर प्रसाद ने किस सन में सरस्वती संपादन का कार्यभार संभाला था? तो 1903 से संभाला था। नेक्स्ट है, पंत का जन्म कब हुआ था? तो पंत का जन्म 1900 में हुआ था। नेक्स्ट है, रसखान का जन्म कब हुआ था? तो पंद्रह में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट है, प्रयोगवाद का समय क्या है? तो प्रयोगवाद जहाँ से तार सप्तक का प्रकाशन हुआ है 1943 है, अज्ञेय के द्वारा किया गया। प्रणय विभोर मन की कोई ऐसी वृत्ति नहीं जिसका स्वाभाविक चित्रण घनानंद ने ना किया हो, तो ये पंक्ति शुक्ल जी ने दी है। नेक्स्ट है, लहर का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो लहर जो है प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई 1933 है। नेक्स्ट है, गेय पदों की परंपरा हिंदी में किससे शुरू हुई है? तो गेय पद जो है सिद्धों से ही शुरुआत हुई थी इसकी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम चंपू काव्य क्या है? तो चंपू काव्य क्या है हमने आपको कई बार बताया है कि जो गद्य और पद्य में लिखा गया वही ग्रंथ चंपू काव्य है। तो ये है राहुल बेला आपका जो प्रथम चंपू काव्य कहा जाता है और प्रथम शिलांकित भी कहा जाता है। भारत भूषण के रचयिता कौन है? ये कई बार नेट में ही पूछा गया है, तो ये जसवंत सिंह है और कई बार पूछा जा सकता है। तो दो नंबर आपके समझ लीजिए क्लियर है, कहीं ना कहीं पे ये पूछा जा सकता है आपसे। मीराबाई के गुरु कौन है? तो मीराबाई के गुरु जो है रैदास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर की को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। स्वयं को अभिमान मेरु किसने कहा है? तो पुष्पदंत जी ने कहा है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन से शैव थे पर बाद में जैन हो गए? तो ये कौन थे? पुष्पदंत ही हैं। नेक्स्ट है, जूही की कली का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो 1916 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंत की प्रथम कविता कौन सी है? तो प्रथम कविता जो है गिरिजे का घंटा है। नेक्स्ट है, रीत का को रीत काव्य कहा है, किसने कहा है? तो ग्रियर्सन ने कहा है रीत काव्य। नेक्स्ट है, विश्नोई संप्रदाय से संबंधित कौन है? तो ये है जम्बनाथ। नेक्स्ट है आपके साकेत का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो 1931 है। मतवाला पत्र कहाँ से निकलता था? तो कोलकाता से निकलता था। नेक्स्ट है, ग्यारह वर्ष का समय कहानी के रचनाकार कौन है? तो शुक्ल जी हैं। नेक्स्ट है, काव्य की अनुभूति का साधारणीकरण किसने दिया है? तो अनुभूति का डॉक्टर नगेंद्र ने दिया है। नेक्स्ट बयान कहानी के रचनाकार कौन है? तो बयान कहानी कमलेश्वर ने लिखी है। नेक्स्ट है, जिसे तुम समझ रहे हो अब साफ जगत की ज्वालाओं का मोल, तो ये प्रसाद जी ने दिया है, पंक्ति दी है, कामायनी से है। काले कारनामे किसकी कृति है? तो ये है निराला जी की। तो ये थे आज के सौ क्वेश्चन। आपने इसमें कितने राइट किए हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं। ओके फ्रेंड, तो क्लास कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए कमेंट करके। इस टाइप की क्लासेस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, जैसे जो भी हमारी क्लासेस आएँ वो आपको पहले मिले। ओके, और अगर कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हैं तो आप ज़रूर हमें कॉन्टैक्ट करिएगा अपना नेम और एड्रेस के साथ। ओके, तो यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।